हेलो एवरीवन, आज हमारे सामने खड़ी है MG Astor. ये BlackStorm edition आज हमारे सामने खड़ा है, जो कि MG ने रिसेंटली लॉन्च किया है। ये वाला एडिशन आपको MG के सभी लाइनअप के अंदर देखने को मिलेगा, सिर्फ कमेंट को छोड़ के। सो, आज की वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं BlackStorm edition के अंदर क्या कुछ आपको जो है डिफरेंस देखने को मिलता है, उन सारी चीज़ों की जो है डिटेल में बात करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले चाबी से। चाबी की बात करें तो चाबी आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी। चाबी में जो है कोई भी चेंज नहीं किया गया है, चाबी बिल्कुल सेम है जैसे पहले आती थी। पीछे MG का लोगो मिलेगा। ऐसी आपको दो की आएंगी, तीन बटन्स मिलेंगे लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक करने के लिए। मैनुअल बूट आता है वैसे इसके अंदर, की के अंदर यही सारी चीज़ें देखने को मिलती है। इसके वेरिएंट की बात करें तो ये Smart वेरिएंट है, ऑटोमेटिक के अंदर भी आपको जो है देखने के लिए मिलेगा सीवीटी फिलहाल, बट जो हमारे सामने इसका वेरिएंट खड़ा है ये मैनुअल वेरिएंट है। आज के वीडियो में देखेंगे क्या कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। इसके ex-showroom price की बात करें तो ये आपको कॉस्ट करेगा ex showroom 14,48,000। On road के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन देख लेना, वहाँ पे आपको जो है सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं फ्रंट से। फ्रंट में क्या कुछ जो है आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पे सेंटर में जो है आपको बड़ा सा MG का लोगो देखने को मिलेगा क्रोम फिनिश के साथ। फ्रंट पार्किंग कैमरा या सेंसर्स के ऑप्शन नहीं मिलते हैं इस वाले वेरिएंट के अंदर। कभी कार खराब हो जाए तो यहाँ से आपको टो करने का भी ऑप्शन मिलेगा। जिगजैग पैटर्न में ग्रिल है। फॉग लैम्प की बात करें तो वो यहाँ पे प्लेस किए गए हैं, हेलोजन बेस्ड फॉग लैम्प लेंगे रिफ्लेक्टर सेटअप के साथ। और हेडलाइट सेटअप की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। सिंगल प्रोजेक्टर हेडलैम्प है एलईडी बल्ब के साथ। इंडिकेटर्स और डीआरएल्स यहाँ पे प्लेस किए गए हैं। प्लेन बोनेट मिलेगा। ये सबसे पहले बात करूँ इसके अंदर पहले चेंज की तो ये आपको जो है ब्लैक कलर सबसे पहले देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड से देखें तो कंप्लीट कार कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। पूरी कार पे बॉडी क्लैडिंग और व्हील आर्चेज आते हैं, ये सेम ही है जो पहले आते थे। सेकंड चेंज की बात करें तो फेंडर पे आपको जो है इस तरीके से BlackStorm की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। और अलॉय व्हील्स में भी जो है चेंज किया गया है। आप जो है ऑल ब्लैक अलॉय व्हील्स मिलेंगे, सेंटर में MG का लोगो आएगा। टायर की बात करें तो गुडईयर के टायर्स हैं ट्रिपल मैक्स टू। इसके सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे दो सौ पंद्रह, पचपन, आर सत्रह, सेवनटीन इंचज़ के जो है व्हील्स देखने को मिलेंगे। रेड कैलिपर्स हैं, आगे पीछे डिस्क ब्रेक आएंगे। A B S C B D जो है स्टैंडर्ड ही मिलता है। सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो उसमें कोई भी चेंज नहीं है, सेम ही मिलेगा। आगे मैकपर्सन स्टड सस्पेंशन आते हैं, पीछे आपको torsion beam with coil spring के साथ सस्पेंशन मिलेंगे। बॉडी कलर्ड ओ आर वी एम्स हैं टर्न्स इंडिकेटर्स के साथ। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल फोल्डेबल दोनों का ऑप्शन मिलेगा। रूफ रेल्स हैं, क्रोम इंसर्ट्स मिलेंगे, MG का लोगो है। डुअल टोन फिनिश में डोर हैंडल्स हैं, central locking driver and co driver दोनों साइड देखने के लिए मिलती है। पीछे से देखें तो पीछे से कंप्लीट कार कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। पीछे मेजर चेंज नहीं है। सबसे पहले टेल लाइट्स की बात करें तो बिल्कुल सेम ही देखने के लिए मिल जाएंगी। एलईडी सेटअप है पूरा, इंडिकेटर्स और रिवर्स लाइट के साथ। जेड एस की बैजिंग मिलेगी, एस्टर की बैजिंग यहाँ पे प्लेस की गई है, बड़ा सा MG का लोगो है। सेफ्टी में तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। यहाँ पर प्लेस किया गया है इसका कैमरा।
कंप्लीट कार कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। फेक एग्जॉस्ट वेंट है, टो करने का ऑप्शन। नीचे से कंप्लीट कार आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। यहाँ पे मिलेगा आपको इसका main exhaust tail pipe, rear suspension car का कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। रियर वाइपर, डिफॉगर दोनों का ऑप्शन मिलेगा। हाई माउंट स्टॉप लैंप इस जगह पे प्लेस की गई है। शार्क फिन एंटेना है। आइए अनलॉक करके देखते हैं बूट। सिंगल प्रेस से ही अनलॉक हो जाएगा। बूट में वैसे कोई भी ज़्यादा आपको जो है फ़र्क नहीं देखने को मिलेगा। पार्सल ट्रे यहाँ पे आएगी। इमरजेंसी एग्जिट करने का ऑप्शन है। ग्रैब हैंडल मिलेगा। रियर सीट में सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट फंक्शन है। लगेज लैंप आपको इस जगह पे देखने को मिलेगी। सेफ्टी रिफ्लेक्टर्स हैं। टूल किट और स्पेयर व्हील यहाँ पे प्लेस किया गया है। स्पेयर व्हील की सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे आपको 215 60 आर सोलह सिक्सटीन इंचज़ का व्हील मिलेगा। साइड में कुछ और स्पेस है, सेम यहाँ पे भी स्पेस मिलेगी। बूट स्पेस की कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको 488 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। सेकेंड रो सीट फोल्ड करने के बाद ऑलमोस्ट आपको 900 लीटर का बूट स्पेस बन जाएगा इसके अंदर, जो कि सेम है, इसमें कोई भी जो है फ़र्क नहीं देखने को मिलता है। कर देते हैं बूट को क्लोज, चलते हैं राइट साइड में। राइट साइड से देखें तो कंप्लीट कार कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। 4.3 मीटर लेंथ है, 1.6 मीटर हाइट है और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको 188 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है, जो कि सेगमेंट में अच्छा है रोड कंडीशन के हिसाब से। और यहाँ से फिल करेंगे आप पेट्रोल, सिर्फ पेट्रोल इंजन का ही ऑप्शन आता है। सो मोटा मोटा एक्सटीरियर में BlackStorm edition के अंदर आपको यही सारी चीज़ें देखने को मिलती है। ड्राइवर साइड के फेंडर पे भी जो है आपको BlackStorm की बैजिंग मिलेगी। आइए अब चलते हैं इंटीरियर में। रियर डोर से स्टार्ट करते हैं, क्या कुछ जो है आपको देखने को मिलेगा। डोर ट्रिम की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। ऑल ब्लैक ट्रिम है, लेदर का यूज़ मिलेगा, रेड कलर में स्टिचिंग है, पावर विंडो का कंट्रोल है, सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स मिलेंगे, सिल्वर इंसर्ट्स दिए गए हैं। नीचे वन लीटर का बोतल होल्डर है, स्पीकर पर्टिकुलर इस वाले वेरिएंट में आपको चार स्पीकर और दो ट्यूटर का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलता है। इसका फ्लिड वगैरह नहीं मिलेंगी। डुअल टोन फैब्रिक अपॉस्ट्री सीट्स हैं, तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे, सीट पे डिज़ाइन है, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट्स आएंगी तीनों पैसेंजर के लिए, जो कि एक अच्छी चीज़ है सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से। आर्मरेस्ट है, आर्मरेस्ट पे आपको दो कप होल्डर्स भी देखने को मिलेंगे, जो कि सेम है, इसमें कोई भी जो है चेंज नहीं किया गया है। आइए अब अंदर चल लेते हैं, अंदर चल के बात करते हैं क्या कुछ जो है आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेगा। डोर को करते हैं क्लोज। पीछे से कंप्लीट डैशबोर्ड के व्यू की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। ऐसा दिखता है कंप्लीट सेंटर कंसोल। दो एसी वेंट्स मिलेंगे, दो USB A type charging port हैं, नीचे कुछ और स्पेस नहीं मिलेगी। फ्लोर हम्प की बात करें तो वो थोड़ा सा ज़्यादा है, तो बीच वाले पैसेंजर को थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो सकता है लॉन्ग ड्राइव पे। सीट के पीछे स्पेस की बात करें तो वहाँ पे जो है आपको अच्छा खासा जो है स्पेस देखने को मिल जाएगा। स्पेस में कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि लेंथ वगैरह भी अच्छी है गाड़ी की। और यहाँ पे बात करें तो पॉकेट्स दी गई हैं, सेम ड्राइवर साइड सीट के पीछे भी पॉकेट्स मिलेगी।
सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल है। लाइट दी गई है बट वो ऑन नहीं होगी जब तक इग्निशन वगैरह ऑन नहीं करेंगे। I think halogen based light है, एक बार ऑन करके और देख लेंगे कैसी आपको लाइट मिलेंगी। सेम सेटअप जो है आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। सी पिलर पे ग्लास दिया गया है। रियर सीट में यही सारी चीज़ें जो है आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलती हैं। नीचे आइसोफिक्स स्टाइल सीट माउंटिंग्स हैं। आइए चलते हैं फाइनली ड्राइवर साइड सीट पे, वहाँ पे देखते हैं वहाँ पे आपको क्या कुछ जो है इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। रुकवे सेंसर आएगा। और डोर ट्रेम की बात करें तो वो भी बिल्कुल सेम ही देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलेंगे, चाइल्ड सेफ्टी का कंट्रोल है, लेदर का यूज़ मिलेगा, रेड कलर में स्टिचिंग है, सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स, लॉक अनलॉक करने का ऑप्शन है, नीचे वन लीटर का बोतल होल्डर मिलेगा, स्पीकर है, ट्यूटर यहाँ पे प्लेस किए गए हैं। इसका प्लेट ड्राइवर साइड सीट पे भी नहीं देखने को मिलेगी। टायर प्रेशर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है। और ड्राइवर सीट की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। फैब्रिक अपॉस्टी सीट्स है, हाइट एडजस्टेबल लीवर के साथ, मैनुअल सीट आएगी। आगे पीछे करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। तीन पैडल्स मिलेंगे। इसमें ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन आता है, वैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था। यहाँ से ओपन करेंगे कार का बोनट, फ्यूल कैप ओपन करने के लिए, ओ आर वी एम के इंटरनल एडजस्टमेंट, फोल्ड करने का ऑप्शन, हेडलाइट लेवलर यहाँ पे दिया गया है। अब चल लेते हैं अंदर, अंदर चल के और बात करते हैं। रेड रेड इंसर्ट जो है आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे। मेनली दो ही इंसर्ट जो है मेरे को लगता है अभी तक जो है चेंज किए गए हैं। ब्लैक और रेड के साथ जो है ट्रीटमेंट आपको देखने को मिल जाएगी BlackStorm एडिशन के अंदर। और एक बार कैबिन और देख लेते हैं पूरा डिटेल में। सो ओवरऑल कैबिन का जो है लेआउट कुछ इस तरीके से देखने का मिलता है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। जो नॉर्मल एस्टर आती है वही सेम स्टीयरिंग व्हील है, बट आपको जो है यहाँ पर रेड स्टिचिंग देखने को मिल जाएगी जो कि थोड़ा सा डिफरेंट है। लेदर वगैरह आता है, सेंटर में एमजी का लोगो मिलेगा, एयर बैग की बैजिंग जो है यहाँ पर प्लेस की गई है। यहाँ पे सारे अपने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल्स मिलेंगे, इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं, इंडिकेटर्स के कंट्रोल्स हैं, वाइपर्स के controls, automatic rain sensing wipers आते हैं वैसे इसके अंदर। स्टीयरिंग की एडजस्टमेंट की बात करें, सिर्फ टिल्ट फंक्शन मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं आता, जो कि एक अच्छी चीज़ नहीं है इस सेगमेंट के कार के हिसाब से। और पूरा सेंटर कंसोल का सेटअप देखें तो कंप्लीट कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। लेदर है, पाम रेस्ट आएगी, रेड स्टिचिंग है। अंदर स्पेस की बात करें तो वो आपको कुछ इतना देखने को मिलता है, जो कि अच्छा खासा स्पेस है। मैनुअल हैंड ब्रेक आएगा, सिल्वर फिनिश में टिप दी गई है, नीचे की रखने के लिए स्पेस है। और ये है फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन, फाइव स्पीड के ऑटोमेटिक सीवीटी ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन आता है। फेक कार्बन फाइबर फिनिश मिलेगी गियर नॉब के सराउंडिंग में। हिल डिसेंट कंट्रोल है, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिलेगा। यहाँ पे ऊपर आएगा ट्वेल्व का पावर आउटलेट, दो USB A type charging port हैं। एक से आप एप्पल कार पे कनेक्ट करेंगे, दूसरे से आप सिर्फ चार्ज करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे कुछ और बटन्स हैं, होम के कंट्रोल्स हैं, वॉल्यूम कम ज़्यादा करने का ऑप्शन, एसी के फैन स्पीड को चेंज करने का ऑप्शन है, सारे एसी के कंट्रोल्स। और ये है 10.25 इंचेस की टच स्क्रीन जो कि सपोर्ट करेगी वायर कनेक्टिविटी के साथ एप्पल कार पे, एंड्रॉइड ऑटो, यूएसबी, ऑक्स नहीं आता है। वॉइस कमांड भी सपोर्ट करती है। ऊपर दो एसी वेंट्स हैं, हैज़र्ड लाइट ऑन ऑफ करने के लिए स्विच मिलेगा, इंजन स्टार्ट बटन है। और ये पूरा आपको जो है लेदर ऐप डैशबोर्ड मिलेगा। सिल्वर फिनिश में इंसर्ट्स हैं, कार्बन फाइबर फिनिश मिलेगी। आइए खोल के देखते हैं ग्लो बॉक्स। ग्लो बॉक्स की बात करें तो वो आपको कुछ इस साइज़ का देखने को मिलेगा। लाइट या कूलिंग का ऑप्शन नहीं आता है। फर्स्ट एड किट मिलेगी साथ में। कर देते हैं क्लोज। और यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे मिलेगा आपको इसका मैनुअल डिमिंग आईआरवीएम, ऑटोमेटिक सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आता है। यूएसबी का पोर्ट दिया गया है। Passenger air bag on off करने का ऑप्शन, सनरूफ के कंट्रोल्स, पूरी सनरूफ जो है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। फुल साइज पैनोरामिक सनरूफ आती है इसके अंदर। लाइट के कंट्रोल्स हैं, सेम यहाँ पे भी आपको कंट्रोल्स मिलेंगे। और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिलेगा, बट लाइट नहीं दी गई है। टिकट होल्डर यहाँ पे आता है। और सेम यहाँ पे बात करें तो सेम यहाँ पे भी आपको मिरर मिलेगा, बट लाइट नहीं आएगी। सो ओवरऑल कैबिन के अंदर यही सारी चीज़ें जो है आपको देखने का मिलती हैं। आइए एक बार इग्निशन को ऑन कर लेते हैं। सिंगल प्रेस में ही आपकी सारी लाइट्स ऑन हो जाएंगी। सो, एक बार यहाँ की भी ग्लो करके देखते हैं। यहाँ पे दिया गया बटन, एलईडी लाइट दी गई है, जो पीछे भी थी वो भी जो है आपको पूरी एलईडी लाइट देखने को मिलती है। एक बार मैं ऑन करके दिखा दूंगा जब बाहर निकलेंगे। एयरबैग वगैरह की वैसिंग यहाँ पे नहीं आती, ना ही आप यहाँ पे आपको एयरबैग की वैसिंग मिलेगी। स्टैंडर्ड दो एयरबैग आते हैं MG Astor के अंदर। सो इंफोटेनमेंट ऑन हो गया है। एमआईडी वगैरह अभी नहीं काम करेगी क्योंकि ये एक डिस्प्ले कार है। इन्होंने जो है अभी फ्यूज़ जो है इसका एमआईडी का रिमूव कर रखा है। I think किस वजह से रिमूव किया है वो मुझे भी नहीं पता। इंफोटेनमेंट वगैरह की बात करें तो इसमें बिल्कुल भी जो है आपको चेंज नहीं देखने को मिलेगा। वही इंफोटेनमेंट है जो अपनी रेगुलर MG Astor आ रही है, वही सेम इंफोटेनमेंट इसके अंदर आता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो बिल्कुल सेम ही दिया गया है, कोई भी चेंज जो है इसके अंदर नहीं है। सो ओवरऑल इस पर बात करके कोई फ़ायदा भी नहीं है। वैसे मैंने आपको नॉर्मल जो फीचर्स वगैरह हैं इसके अंदर आते हैं, एक बार ऑल मेन्यू आपको और चेक करा देता हूँ। यहाँ पे आप थीम स्टोर वगैरह से थीम डाउनलोड कर सकते हैं, व्हीकल सेटिंग्स वगैरह, आई कॉल, ब्लूटूथ वगैरह से कनेक्ट करने के ऑप्शन, सेटिंग्स वगैरह हैं। तो hi MG brand, VIN number, registration number वगैरह है। यहाँ पे अकाउंट, नेटवर्क्स, साउंड सेटिंग्स हैं। सो, अगर आपको डिटेल में देखनी हो तो आई बटन में जो वीडियो आ रही है आप उसको देख लेना, आपको सारी डिटेल जो है देखने के लिए मिल जाएंगी। सो ओवरऑल यही सारी चीज़ें जो हैं MG Astor के BlackStorm edition के अंदर आपको देखने को मिलती हैं। आइए एक बार जो है इसका बोनट ओपन कर लेते हैं। सिंगल प्रेस में ही अनलॉक हो जाएगा। कर देते हैं इसको बंद।
Goodbye.
सो, आपको इस तरीके से गुड बाय जो है सुनने के लिए भी मिल जाएगा।
आइए देखते हैं बोनट। थोड़ा सा एक हाथ से उठाना थोड़ा सा हैवी पड़ जाता है क्योंकि ये बोनट थोड़ा सा भारी तो है ही। इसको एक बार लॉक कर लेते हैं। कंप्लीट इंजन बे जो है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। इसके स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 1.5 लीटर का inline four cylinder naturally aspirated petrol engine मिलता है। पावर की बात करें तो 108 bhp की पावर मिलेगी और 144 Nm का टॉर्क आएगा। 15 का एवरेज मिलेगा 45 लीटर के पेट्रोल टैंक से। DVVT की बैजिंग, यहाँ से फिल करेंगे आप वॉशर, कूलेंट फिल करने का ऑप्शन है, एक्सटर्नल बैटरी है। स्टैंडर्ड वारंटी की बात करें तो यहाँ पे आपको वन लाख किलोमीटर और थ्री ईयर की वारंटी आएगी, जिसको कि आप पाँच साल तक के लिए एक्सटेंड करा सकते हैं। बोनट पे इंसुलेशन दी गई है। सो, कैसी लगी MG Astor black storm edition के अंदर कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और कुछ रह गया हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना। तो बेसिकली आपको एक्सटीरियर वाइज ही और जो थोड़ा बहुत इंटीरियर में आपको कॉस्मेटिक चेंज ही जो है MG Astor के BlackStorm edition के अंदर देखने को मिलते हैं।